English बोलने की शुरुआत तो हर कोई छोटे छोटे सेंटेंसेस से करता है, लेकिन हर किसी की इच्छा होती है भाई एक टाइम ऐसा आएगा जब मैं भी लंबे लंबे सेंटेंस English में बोलने लगूंगा और बिना किसी टेंशन के। तो दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो इसी बारे में है और जितने भी ये मैजिकल वर्ड्स आप देख रहे हैं वर्ड मीनिंग के रूप में थंबनेल पर जो लगे हुए हैं, ये वो मैजिकल वर्ड्स हैं जिनसे आपकी English जो है वो जीरो लेवल से सीधा हीरो लेवल पर पहुंच जाती है, यानी कि आप छोटे से लेकर सीधे लंबे लंबे सेंटेंसेस बनाने सीख जाते हो। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सत्येंद्र सिंह और welcome है आप सभी का आपके अपने चैनल English Lovers पर। Spoken English Course वो भी फ्री PDF के साथ। आज है हमारा इसका 28वां दिन यानी क्लास नंबर 28। और ये जो भी हमारा कोर्स चल रहा है 30 डेज का, ये सारी वीडियोस आपको एक जगह मिल सके, इसीलिए मैंने इस पूरी प्लेलिस्ट का जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है और जो पीडीएफ्स हैं वो भी आपको मेरे Telegram Channel English Lovers official पर मिल जाएंगी और उसका भी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है ताकि आप लोगों को इधर उधर हर एक वीडियो ढूंढने में टेंशन ना हो। तो शुरू करते हैं, आज हम अपनी टेंशन दूर करें और सीधे लंबे सेंटेंसेस English में बनाने स्टार्ट करें। लेकिन शुरुआत में सबसे पहले जानना जरूरी है कि जब भी आप English का कोई वाक्य बनाते हैं तो उसका जो ढांचा है, उसकी जो संरचना है वो कैसी होती है। तो दोस्तों English में जब भी शुरुआत हम करते हैं हमें एक कर्ता की जरूरत पड़ती है जो काम कर रहा है। जैसे मैं अंग्रेजी पढ़ा रहा हूं तो मैं, वो क्या है आपका सब्जेक्ट है, कर्ता है यानी काम करने वाला उस वाक्य में। दूसरा, जो काम हो रहा है उसको हम English में कहते हैं वर्ब यानी कि क्रिया। और तीसरा, वो क्या काम हो रहा है, जैसे I am teaching English, तो आई क्या हो गया सब्जेक्ट, एम टीचिंग क्या हो गया हमारा हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब। अब जो English मैंने कहा वो हमारा क्या है, वो है हमारा ऑब्जेक्ट। तो दोस्तों आप कब कोई काम करते हैं, कहां कोई काम करते हैं, कैसे करते हैं और क्या काम करते हैं, ये सारी चीजें हमें क्या बताता है, ऑब्जेक्ट। अब एक वाक्य हमें पता चल गया, अगर इसी जैसा हमने दूसरा वाक्य इसके साथ जोड़ना है तो ये दो तरह के वाक्य हम कैसे आपस में जोड़ेंगे, चलिए देखते हैं। तो जैसे किसी ने कहा भाई उसने मुझे फोन किया, ये छोटा सेंटेंस है, he called me, मैंने फोन नहीं उठाया, I did not pick up the call. लेकिन अगर आपको एक सांस में ये बात किसी को बोलनी है, यार उसने मुझे फोन करा लेकिन मैंने फोन नहीं उठाया, English में इसको अगर आप बिल्कुल आसानी से कहना चाहो तो आप कह सकते हो कंजंक्शन का इस्तेमाल करते हुए, जिसका नाम है लेकिन, और इसको English में कहते हैं बट। तो आप कहोगे he called me but I did not pick up the call. तो आपने दो अलग-अलग जो सेंटेंस थे वो आपको जब बनाने आ गए तो आप बस एक शब्द का इस्तेमाल करके अपने दो छोटे-छोटे वाक्यों को एक लंबे वाक्य में बदल सकते हैं और अपनी English का लेवल जीरो लेवल से सीधा हीरो लेवल तक आप ले जाएंगे। अब दूसरा एग्जाम्पल, वह ताकतवर नहीं है, ही इज नॉट स्ट्रॉन्ग, बात समझ में आ गई। वह साहसी नहीं है, ये भी बात समझ में आ गई, ही इज नॉट करेजियस। साहसी का मतलब क्या होता है दोस्तों? करेजियस। अब इन दोनों को अगर हमें एक वाक्य में बताना हो, यानी ये दोनों ही चीजें एक इंसान के बारे में बोली गई हो, तो हम कैसे बोलेंगे? हम कहेंगे, कंजंक्शन का इस्तेमाल करेंगे, भाई वो ना ही तो ताकतवर है ना ही उसमें साहस है, तो हम इस्तेमाल करेंगे नीदर और नोर का। ये आप लोगों का क्या है, दो शब्दों वाला कंजंक्शन इसे बोला जाता है। आपका सेंटेंस बनेगा ही इज नीदर, कि ना ही तो स्ट्रांग है और ना ही वो साहसी है। तो बजाय कि आप दो छोटे छोटे सेंटेंस बोलो, आपने नीदर और नॉर इस कंजंक्शन का इस्तेमाल करके बहुत इफेक्टिव तरीके से अपनी बात को सामने वाले के सामने रख दिया है। अब जैसे आप कहना चाहो राहुल मेरा दोस्त है, Rahul is my friend, Prem मेरा दोस्त है, प्रेम इज माय फ्रेंड। लेकिन अगर आपको दोनों के बारे में एक बार में बताना पड़े तो आप क्या कहेंगे? राहुल और प्रेम मेरे दोस्त हैं, Rahul and Prem are my friends. तो जब एक एक की बात हो रही थी तो आप इज इज लगा रहे थे, दोनों को एक साथ में जोड़ दिया तो ये पूरा आपका सब्जेक्ट बन जाता है। तो उसके साथ क्या आती है आपकी हेल्पिंग वर्ब आर आ जाती है जब भी एक से ज्यादा होते हैं। दूसरा एग्जाम्पल, तुम स्कूल जा रहे हो, you are going to school. वह स्कूल जा रहा है, he is going to school. मैं स्कूल जा रहा हूं, I am going to school. तो अगर आप मान लो तीन जने हो और किसी ने पूछा भाई कहां जा रहे हो, तो आप क्या कहते हो, ये स्कूल जा रहा है, ये बाजार जा रहा है, ये लाइब्रेरी जा रहा है। तो अगर आप लोगों को एक चीज बतानी पड़े तो आप क्या कहेंगे, तुम, वह और मैं स्कूल जा रहे हैं। तो दोस्तों English में ना ये थ्री पर्सन्स होते हैं, जैसे ये सेकंड पर्सन है, ये थर्ड पर्सन है, ये फर्स्ट पर्सन है, ठीक है। और इसका रूल क्या होता है दोस्तों, ध्यान से देखिएगा। English में जो रूल होता है टू थ्री वन, यानी पहले आएगा सेकंड पर्सन, फिर आएगा थर्ड पर्सन, फिर आएगा फर्स्ट पर्सन। तो आपने क्या कहा, यू, ही एंड आई। अब मैंने कहा अगर तीनों को आप एक साथ बोलना चाहें तो आपका क्या है, हेल्पिंग वर्ब बदल जाएगा, वो आएगा are. You, he and I are going to school. तो ये आपका अब रूल लगा दिया आपने। तो आपने इन तीन अलग अलग सेंटेंस की बजाय अपने आप को एक बेहतर स्पीकर के तौर पे आप अपनी बात रखना चाहते हैं तो आप हमेशा तीन की बजाय एक ही सेंटेंस का इस्तेमाल करना पसंद करेंगे। तो अब one by one in magical words को समझते हैं एग्जाम्पल के साथ। सबसे पहले ये जोड़ने वाले शब्द हैं, इसीलिए इनका नाम रखा गया है कंजंक्शंस।
या आप English में इनको कनेक्टर्स भी बोलते हैं, तो दोनों ही आप इनके नाम याद रखिएगा। पहला शब्द है हमारा बट, जिसका एक मतलब है लेकिन, दूसरा मतलब है पर, थर्ड मतलब है बजाय के, और फोर्थ मतलब है इसके अलावा। दोस्तों इन शब्दों को समझने का रीजन क्या है? आप कहोगे सर मैं तो बट को सिर्फ लेकिन के लिए इस्तेमाल करूंगा, लेकिन अगर आप कोई अखबार पढ़ रहे हो, नोवेल पढ़ रहे हो, वहां इस शब्द का इस्तेमाल अगर बजाय के तौर पे या इसके अलावा के तौर पे किया गया है तो आप क्या करोगे? नहीं समझोगे उसको, किताब फाड़ दोगे, किताब वापस रिटर्न कर दोगे, या एग्जाम में भी आप कहोगे कि आपने गलत English लिखी है, मैं नहीं मानता। तो इसीलिए जितने मतलब बताए जाते हैं हमें उनके बारे में पता होना चाहिए, चाहे हम उसका इस्तेमाल करें या ना करें, ठीक है। तो पहला सेंटेंस है वह गरीब है लेकिन ईमानदार है, ये सबसे सिंपल हमारा मतलब है। He is poor but honest, ठीक है। अमित पिज्जा के अलावा कुछ भी खा सकता है, Amit can eat anything but pizza, यानी इसके अलावा, पिज्जा के अलावा वो कुछ भी कर सकता है, ठीक है। आप कह सकते हो I can go to Delhi but Mumbai, कि भाई मैं दिल्ली जा सकता हूं लेकिन मुंबई के अलावा। जैसे आप कह सकते हैं I can go anywhere but Amit house, कि भाई मैं कहीं भी चला जाऊंगा लेकिन अमित के घर में नहीं जाऊंगा। तो ये बहुत नॉर्मल डेली रूटीन में इस्तेमाल होने वाले शब्द हैं। दूसरा है because, क्योंकि। तो जब भी आप स्कूल में पढ़ते हो तो आपके ज्यादातर सवाल जो है ना वो इसी से आंसर होते हैं, because, because, है ना। जैसे मुझे उस पर विश्वास है क्योंकि वह सच बोलता है, I trust him because he speaks the truth, ठीक है। तो इसका मतलब आ गया आपको समझ में। फिर है दोस्तों अंटिल और अनलेस, इन दोनों को ही हम कंफ्यूज करते हैं कि जब तक ऐसा ना हो। मान लिया हिंदी में इनका मतलब यही होता है कि जब तक, लेकिन सिचुएशन अलग-अलग है। कैसे? अंटिल का इस्तेमाल हम करते हैं टाइम के कॉन्टेक्स्ट में जब हमें समय सीमा दी गई हो। जैसे जब तक अंधेरा ना हो तुम बाहर जाकर खेल सकते हो, you can go out and play until it gets dark, कि भाई कि जब तक अंधेरा नहीं हो जाता उस समय तक आप बाहर खेल सकते हो। फिर है अनलेस, इसका भी मतलब जब तक होता है हिंदी में तो, लेकिन ये कंडीशन के कंटेक्स्ट में बताता है कि एक सिचुएशन के पूरे होने तक। फिर जब तक तुम धूम्रपान नहीं छोड़ते तुम स्वस्थ नहीं हो सकते, कि जब तक एक कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो जाती दूसरी बात हो ही नहीं सकती। You will not get well, कि तुम ठीक नहीं हो पाओगे, अनलेस जब तक कि तुम क्या नहीं करते, you stop smoking, तुम धूम्रपान को त्याग नहीं देते, रोक नहीं देते। रोक दो भाई, धूम्रपान तो रोक दो। सिंस, दोस्तों सिंस के भी दो मतलब हैं, एक है चूंकि, एक है क्योंकि, ठीक है। इनका मतलब यह है कि जब एक कंडीशन ऑलरेडी मौजूद है तो उसकी वजह से ही दूसरी कंडीशन है। फॉर एग्जाम्पल, चूंकि मैं अच्छा महसूस नहीं कर रहा था कि वो एक सिचुएशन थी, मैं जल्दी निकल गया कि उस सिचुएशन की वजह से मैंने कुछ और चीज कर ली, ठीक है, रिजल्ट कुछ और आया उस सिचुएशन की वजह से कि since I was not feeling well I left early, since I am your teacher you can learn English, चूंकि मैं आपका अंग्रेजी का अध्यापक हूं आप सब अंग्रेजी सीख सकते हैं इजीली, यानी कि आसानी से, ठीक है। दूसरा है एंड येट, यानी कि फिर भी। Amit studied hard and yet he could not pass the exam, कि यार अमित ने पढ़ाई तो बहुत की थी लेकिन फिर भी ना वो परीक्षा पास नहीं कर पाया। फिर है सो that, यानी कि ताकि, ठीक है, ऐसा हो जाए ताकि हम ये भी कर लें, यानी एक सिचुएशन पूरी हो जाए ताकि उसका रिजल्ट क्या हो कि हम दूसरी भी पूरी कर लें। एक्सरसाइज डेली, कि रोज क्या करो, श्रम करो, मेहनत करो, एक्सरसाइज करो, व्यायाम करो, सो that कि उसका रिजल्ट क्या निकले, यू स्टे हेल्दी, आप क्या रहो, स्वस्थ रहो, है ना। कि भाई एक काम अगर हो रहा है तो उसका रिजल्ट ये आ जाए, इसलिए वो काम कीजिए। फिर है और, बिल्कुल छोटा लेकिन बहुत इफेक्टिव शब्द है जिसका मतलब है या, जब आपको ऑप्शन दिया जाता है टी और कॉफी, मैं या वो, हम दोनों में से एक को चुनो, ठीक है। तो ऑप्शन जब आपको दिया जाता है ना कि डू यू वांट टी और कॉफी, चाय लेंगे या कॉफी। नेक्स्ट, ईदर और और नीदर नॉर, ये दोनों दोस्तों एक जैसे हैं जब आप दो चीजों के बीच में कंपैरिजन करते हैं। तो जब बात करते हैं ईदर और और की, तो आप कहते हैं दोनों में से कोई एक, ईदर ये या वो, ईदर मैंगोज और apples, what do you want to eat. तो एग्जांपल देखिए, ईदर रवि और Piyush is in that room, आप कह रहे हैं भाई या तो रवि है उस कमरे में या पीयूष है, भाई दोनों में से एक चीज है। लेकिन नीदर नॉर की बात करेंगे तो आप कह रहे हो दोनों में से कुछ भी नहीं, मेरे पास संतरे भी नहीं है, मेरे पास टमाटर भी नहीं है, I neither have oranges no tomatoes, ठीक है। तो neither I can dance nor I can sing, कि भाई ना तो मैं नाच सकता हूं ना मुझे गाना आता है। नेक्स्ट है आपका नॉट ओनली बट ऑल्सो। जब एक सिचुएशन के बारे में बात करोगे तो आप कहोगे भाई सिर्फ ये सिचुएशन नहीं है, इसके साथ साथ एक और सिचुएशन भी है। तो ना केवल ये सिचुएशन बल्कि एक और भी। He is not only rich, कि वो केवल अमीर नहीं है, उसके साथ साथ क्या है, but also a generous person. दोस्तों जेनरस का मतलब होता है जो व्यक्ति बहुत उदार होता है, दयालु स्वभाव का होता है। नो सुनर डैश देन, भाई जैसे ही एक कंडीशन हुई कि दूसरा काम हो गया।
No sooner had we left home than it started raining, कि भाई हम तो घर से निकले ही थे कि बारिश हो गई। तो एग्जाम्पल देखिए, no sooner had the police come, कि बस पुलिस आई ही थी कि then the thief ran away, जो चोर था वो भाग गया। अदरवाइज, वरना मेरी बात सुन लो, अदरवाइज मैं चला जाऊंगा। अंग्रेजी सीख लो वरना अच्छी नौकरी नहीं मिलेगी, ठीक है ना। हरी अप, जल्दी करो, वरना otherwise we will miss our train, कि हमारी गाड़ी मिस हो जाएगी। इफ, ये भी बड़ा अच्छा शब्द है, प्यारा। ये आप कहते हो कि ये अगर कंडीशन फुलफिल नहीं हुई तो वो रिजल्ट नहीं आएगा। तो आप कह रहे हो इफ यू आर टायर्ड, कि अगर तुम थके हुए हो, यू कैन रेस्ट, तुम क्या कर सकते हो, तुम रेस्ट कर सकते हो, तुम आराम कर सकते हो। फिर है एज सुन एज, यानी कि जैसे ही एक काम हुआ, एक कंडीशन सेटिस्फाई हुई कि दूसरी भी हो गई। जैसे जैसे ही मैं बिस्तर पर गया नींद आ गई, कि जैसे ही मैं बिस्तर पर गया वो काम पूरा हुआ तो दूसरी कंडीशन भी हो गई, क्या, नींद आने की। थका हुआ आदमी तो सोएगा ना भाई। कि as soon as I went to the bed I fell asleep, तो अस्लीप होता है सो जाना। फिर है एज फार एज, जहां तक। कई बार आप कहते हो ना कि भाई जहां तक मेरे परिवार का सवाल है, as far as my family is concern, ठीक है, तो आप कह रहे हो as far as I know है, भाई जहां तक मैं उसे जानता हूं, शी विल नॉट कम, वो नहीं आएगी, वो रूस गई है, वो बिल्कुल नहीं आएगी। एज वेल एज, यानी कि इसके साथ साथ, इसके साथ साथ, you are my business partner, तुम मेरे बिजनेस में पार्टनर भी हो, as well as my best friend, इसके साथ साथ तुम मेरे बेस्ट फ्रेंड भी हो, ठीक है। फिर है वेयर, यानी कि जहां, I can guess where you are going. तो दोस्तों यहां पे जो वेयर है इसका डायरेक्ट ट्रांसलेशन है जहां। इसने दो सेंटेंसेस को जोड़ा है, आई कैन गेस कि मैं अंदाजा लगा सकता हूं, दूसरा है यू आर गोइंग कि तुम जा रहे हो। अब आप अगर सोचोगे कि डब्ल्यू एच वाले जो तीन शब्द यहां लिखे हैं ये तो हम सवाल पूछने के लिए इस्तेमाल करते हैं, नहीं दोस्तों, इनका जो इस्तेमाल है एज कंजंक्शंस भी होता है। कैसे, आप कैसे आइडेंटिफाई करेंगे वेयर यू आर गोइंग। अब ये जो हेल्पिंग वर्ब है अगर ये यहां होता तो ये सवाल बन जाता। तो डब्ल्यू एच शब्द जितने भी आप इस्तेमाल करते हो अगर उसके बाद इमीडिएटली आपका हेल्पिंग वर्ब नहीं आ रहा है ना, तो वो क्या नहीं है, आपका इंटेरोगेटिव सेंटेंस फॉर्म नहीं है। तो ये डब्ल्यू एच के बाद आप अगर सेंटेंस का इस्तेमाल कर रहे हो तो ये क्या बनता है, कंजंक्शन बन जाता है, क्योंकि कंजंक्शन में सबसे पहले क्या आता है, सेंटेंस आएगा, और सेंटेंस शुरू होता है सब्जेक्ट से। तो ये पहचान है समझने के लिए भी। दूसरा है व्हेन, यानी कि जब, he entered the room when she was leaving, कि उसने तब प्रवेश किया कमरे में जब वो जा रही थी। इसी तरीके से वाइल, जिस समय। I went to the party, कि मैं पार्टी में गया, वाइल यानी कि जिस समय, you were sleeping, तुम क्या कर रहे थे, सो रहे थे। ठीक है दोस्तों, अब हम क्या करने वाले हैं, अब आप लोगों के लिए मेरे पास कुछ एक्सरसाइज है, तो मैं थोड़ा सा हट जाता हूं, आप इस वीडियो को पॉज कर लीजिएगा और जल्दी से इसे सॉल्व कर लीजिए। अब मैं आप लोगों के साथ इसको शेयर करूंगा, इनके जवाब। I wanted to go to the party, I was feeling tired, तो ऑल्सो आएगा बट आएगा, आप लिखेंगे बट कि भाई जबकि मेरा क्या कर रहा था, मैं पार्टी में जाना चाहता था लेकिन मैं बहुत थका हुआ था। वुड you like tea और कॉफी, ये तो पहले भी आ गया था। It was raining heavily, बहुत जोर की बारिश हो रही थी। Dash we decided to stay indoor, so यानी कि इसलिए हमने फैसला किया अंदर रहने का। She turned off the lights, उसने बत्तियां बुझा दी। डैश she could sleep, और क्यों बुझाई, सो that, ताकि वो क्या कर सके, सो सके। नेक्स्ट है I can go to the party, मैं पार्टी में जा सकता हूं। Dash I finish my homework, if यानी अगर मैं अपना होमवर्क खत्म कर लेता हूं तो ही मैं पार्टी में जाऊंगा। कितना अच्छा बच्चा है ना। फिर है I don't know dash she has come, ये कह रहा है कि भाई मुझे नहीं पता वह क्यों आई है। तो यहां पर सिर्फ आप कंजंक्शन के तौर पर डब्ल्यू एच वर्ड का इस्तेमाल कर रहे हो। They went to the store, वो स्टोर में गए। डैश बॉट सम ग्रोसरीज, और उन्होंने क्या किया, ग्रोसरीज यानी जो घर का किचन का सामान होता है वो उन्होंने खरीदा। She is neither, तो नीदर आ गया तो डेफिनेटली नोर भी आएगा, ना ही तो वो लंबी है और ना ही वो छोटी है। She is of average height, आप कहते हो कि ठीक ठाक है, ना लंबी ना छोटी। Ram came here dash it was raining, Ram यहां आया जिस समय क्या हो रहा था, दूसरा काम बारिश का। The boy dash the girl is guilty, guilty यानी कि दोषी। तो आप कह रहे हो कि जो लड़का है और जो लड़की है वो दोनों ही क्या हैं, दोषी हैं उस चीज में। अगर आप लोगों को मेरा पढ़ाया हुआ समझ में आता है तो आप हमारा लाइव क्लासेस का बैच ज्वाइन कर सकते हैं। तो जो हमारा लेटेस्ट बैच चल रहा है फिलहाल उसका नाम है प्रयास बैच दोस्तों, और ये बेस्ट spoken english course है जो कि 1499 में हमने स्टार्ट किया था। आप लोगों के लिए मैंने अब 1299 को भी काटकर मैंने इसको 1099 कर दिया है। इसके लिए आपको कूपन कोड लगाना पड़ेगा जिसका नाम है ऑफ 200। तो जैसे ही आप मेरी एप्लीकेशन English Lovers को डाउनलोड करेंगे, आप ये कोड लगाइए तो आप इस बैच में एनरोल कर सकते हैं। दोस्तों ये बैच स्टार्ट हुआ था नवंबर में, लेकिन दिसंबर में भी इसकी क्लासेस चल रही हैं। ये बैच जो है अभी सिर्फ 16-17 क्लासेस हुई हैं, तो अब भी आपकी 20 से ज्यादा इसकी लाइव क्लासेस बची हुई हैं, स्पीकिंग क्लासेस बची हुई हैं, तो जल्दी से आप एनरोल करें ताकि लिसनिंग, रीडिंग, प्रोनाउंसिएशन और स्पीकिंग की क्लासेस आप मेरे साथ ज्वाइन करके अपनी English का लेवल इंप्रूव कर सकें। तो ऐसे ही सीखते रहिए दोस्तों। मेरी एप्लीकेशन English Lovers को आप डाउनलोड कर सकते हैं और कोई भी आपकी क्वेरी है, ये दो दिए गए नंबर हैं, इनमें से किसी भी नंबर पर आप व्हाट्सएप मैसेज या कॉल करके अपनी क्वेरी का सोल्यूशन पा सकते हैं। तो मिलता हूं आप सभी से अगली वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ। इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको जो भी हमारी नई नई वीडियोस आती हैं उनकी टाइमली नोटिफिकेशन मिलती रहे और आप हमारे साथ अपनी English सीखने की जो यात्रा है उसको कंटिन्यू रख सकें। So all the best, keep learning.